नमस्ते दोस्तों वेलकम बेक टू पीएजे इंफो लॉक्स और पीएजे इंफो लॉक्स में मैं आपका दोस्त आपका भाई प्रसाद वापस एक बार सभी का स्वागत करता हूँ और आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले कि आपकी वर्ट्रीस की वेबसाइट में आप Most Secure Payment Gateway कैसे इंस्टॉल करें जैसे कि जब इकॉमर्स वेबसाइट की बात आती है तो काफी सारी लोग बोलते हैं कि हमारी वेबसाइट में हमें अच्छा सा Secure Payment Gateway चाहिए और CCU Avenue यह Most Popular और सबको पता होने वाला Payment Gateway है दोस्तों तो आज की इस वीडियो में दोस्तों म लेक या दो दिन भी जाता है तो registration के बाद आपसे क्या गलती हो सकती है या आप क्या मिस कर सकते हो तो यह इसका registration सबसे पहला step है ठीक है तो इसके integration में थोड़ा सा टाइम लगता है तो यह Payment Gateway Most Secure है लेगिन आपको activation के लिए भी प्रॉपर आपका account verify होता है फिर आपको यह activation करके देता है CCAvenue तो वो सब step में आपको इस वीडियो में बताने वाला हो तो आप थोड़ा भी वीडियो मिस मत करिएगा अगर आपको जल्द से जल्द integrate होने वाला payment gateway भी चाहिए दोस्तो तो आपको मैं उपर i button में यहापे बता रहा हो आपको Razer Pay का payment gateway मिल जाएगा तो Raz इस minute में पूरा integration कर सकते हो WordPress में और second payment gateway है पेकून payment gateway उसका भी मैंने पूरा video tutorial दे दिया है दोस्तो अगर आपको वो भी इंप्लिमेंट करना है website में तो वो भी आप implement कर सकते हो क्योंकि इसका जो charges है दोस्तो वो एकदम कम है तो आपको सब charges वागरा details इस i button वाले वीडियो म में देख सकते हो तो चलिए जाजा देर नहीं करते है और CC Avenue का payment gateway website में कैसे integrate करे उसके steps हम लोग laptop screen पर आके देखेंगे तो guys आप देख रहे हो कि हम लोग laptop की screen पर आ चुके है payment gateway integration के लिए तो इसके पहले भी मैंने payment gateway integration के कुछ वीडियो डाले थी वो आप देख सकते हो channel पे लेकिन आज मैं आपको भी एक main गलती बताने वाला हूँ जो मुझसे CC Avenue payment gateway integrate करते वक हुई थी देखो आज date है 16 September ठीक ह मैंने तकरीबन एक मैना पहले या आधा मैना पहले इस payment gateway को apply किया था activation के लिए तो वो मेरा मतलब इन्होंने थोड़ा सा delay कर दिया था activation में और जबी activation में डिले हो जाता है तभी आप थोड़ा सा irritate हो जाते हो और यह payment gateway integration चोड़ देते हो तो अभी आपको मैं लेके चलता ह जिसकी registration and login system समझाने के लिए तो यहाँ पर आपसे सबसे पहली बढ़ी गलती होती है तो आप ने अगर यह गलती कर दी तो आप payment gateway integrate नहीं कर पाऊगे तो चलिए चलते CC Avenue की website पर यहाँ पर मैंने CC Avenue डाला और Google Search में आ गया CC Avenue merchant login इंडिया तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर login sign up का page आता है अगर आपका account पहले से रहेगा तो आप यहाँ पर इसे login कर सकते हो और अगर आपका account नहीं है तो यहाँ से sign up कर सकते हो ठीक है तो हम लोग अभी चलेंगे sign up टूटली मतलब नय account open करने के लिए तो sign up करने के बाद दोस्तों आप आपको यहाँ पर आता है, एक simple pricing, no surprises, और यहाँ पर लिख्या आ रहा है कि startup pro zero है, इसका price, यह आप कोई भी मतलब normal website में use कर सकते हो, जो web developer है वो भी use कर सकते है account, ठीक है, zero setup fees वाला, और privilege में थोड़े से आपको ज़्यादा features मिलते है, ठीक है, तो आप अगर देखूंगे दो तो यह आपको अगर इंडिया में आप use कर रहे हो, तो रूप है कि debit card से transaction हुआ, तो आपको 0% इसमें transaction fees लगने वाला है, UPI payments हुआ, तो भी आपको 0% transaction fees लगता है, और आपका अगर master card, visa card, international payment रहेगा, यहाँ पे दिख रहा है, वो 3% charges लगने वाला है आपको, ठीक है, और अगर आपका Indian payment है, master या visa card कोई भी, तो आपको 2% charges लगेगा, तो यह हुए दोस्तो इसकी charges की बात, अभी आप क्या करते हो, सबसे पहले आप sign up करते हो, आपको account open के लिए यहाँ पे पूछा जाता है, तो आप sign up पे click करते हो, sign up पे click करने के बाद आपको जाना रहता है, get started पे, जैसी get started open होता है, तभी आपको यह sign up का पूरा form बरना पड़ता है, यहाँ पे आपका business information आपको बरना पड़ता है, थोड़ा सा मैं zoom कर देदा हो, ताकि आप अच्छे से देख सको, तो business information बरना पड़ता है, बाद में आपका यह business filing status, जो choose one करना है, आपको individual है, तो individual developer रहोगे, तो individual select कर दो, ठीक है, बाद में आपके website का URL डाल दो, मैंने भी मेरा यह psjwebtech.com जो था, मेरा तो test वाला URL था है, यहाँ पे मैंने website भी बना के रखा है, test में मैंने folder बना के website डाला था, तो मैंने यहाँ पे सब folder नहीं डाला, लेकिन यह जो है मेरा psjwebtech.com इतन इसका शायद से mail आ सबता है, तो यह मैंने तकरीवन एक देड मेना पहले किया था, मैंने आपको पहले भी बताया, तो यह मैं मेरे mail में जाता हूँ, और मेरे को क्या mail आये थे, और मेरे से क्या गलती हुई, वो मैं आपको बता था, ठीक है, 2nd August को मेरा account registration complete हुआ है, इस line मे और बाद में इन्होंने मेरे को कुछ यहाँ पर Excel वगरा भेजी थी, कुछ integration kits वगरा भेजी थी इसमें, और यह जो transaction के कुछ मतलब instruction है, वो मेरे को इन्होंने Excel में भेजे थे, तो दोस्तों इस तरह यह activation के लिए 2-3 दिन भी ले ले लेता है, जैसे कि मैंने 2 August को यहाँ प आपको user ID मिला रहता है, तो यह user ID जब यह form बरोगे तभी आपको नहीं मिलता, यह आपको activation के बाद user ID प्रोवाइड करते है, यह जो आपको mail में user ID दिख रहा है, यह मैं zoom करके बता रहा हूँ, तो इस तरह यह activation के बाद में मिलता है, यह मेरा website का URL है, psjwebtek.com, ठीक है, त उसके बाद यह expired हो जाता है, तो मैंने वही गलती की थी, कुछ दिन बाद यहाँ पर login किया था, और यह मेरा link expired हो गया था, तो वापस मैंने आज क्या किया, उसी mail में गया, और registration करने गया, registration जैसे करने गया, तो मेरे को password मैंने forgot डाला, तो जैसे forgot password डाला, तो यहाँ पर मे आगे भी थोड़ी बहुत चीज़े feel करने रहते हैं, और main अभी आपका part आएगा, वो आएगा आपका settings में, ठीक है, तो उसके पहले में आपको, अभी आपका account activation तो हो चुका है, आपको भी WordPress में उसका CC Avenue का plugin डालना पड़ेगा, तो पहले जाते और CC Avenue का कौनसा plugin इंस्ट् यह है मेरा website, यह मैंने एक demo store बनाया है, और आप भी अगर आपका website पर test कर रहे हो payment gateway पहले, तो आपको सबसे पहले कोई भी कम कीमत का product बनाना है, जैसे कि मैंने 100 रूपे का चीज़ बनाया था, 100 रूपे का यह जो है वो shoes है, वो men's grey canvas shoes है, 100 रूपीज, तो इसमें delivery charges 50 लग कि वहाँ पे payment gateway है, क्या CC Avenue का, तो add to cart नहीं कर रहा हूँ, मैं direct buy कर रहा हूँ, बाइर पे चले आने के बाद, दोस्तों आप देखूँ कि यह subscribe page info logs मैंने website का नाम रखा है, और यहाँ पे checkout का मेरा page आ चुका है, और यहाँ पे सब मेरा जो form है, वो मैंने पहले भी कई बार इस page पे आके भरा था, तो यह सब cash memory से pre-filled होके आया है, और यहाँ पे सब product की price अगरा है, और यहाँ पे cash on delivery इन्हों ने लिखा है, तो यहाँ पे अभी आपको cc avenue का कुछ installation नहीं दिख रहा है, मैंने activate नहीं किया है cc avenue, तो सबसे पहले cc avenue को मैं activate करूँगा, dashboard में जाओंगा, दूसरे tab में मैं dashboard में गया, dashboard में जाने के बाद ही मुझे क्या करना है, plugins म जाना है, add plugins में जाने के बाद आपको यहाँ पे type करना है cc without space avenue, ठीक है, जैसी आप cc without space avenue डालते हो दोस्तों, तो यहाँ पे आपको चार plugins दिखेंगे, तो चार में से आपको जो cc avenue payment gateway for woocommerce वाल है, निलेश चोरस या, भाई निलेश चोरस या वाला यह आपको install करना है, जैसे ही आप यह install करोगे, उसके बाद आपको यहाँ पे active का message आ जाएगा, तो यहाँ पे आप देख रहे हो, इसको 5 star rating है, 5000 plus active installation है, इसके नीचे भी है cc avenue का plugin, लेकिन यहाँ पे इसको कुछ star rating नीए, 400 active installation ही है, तो यह 3 years ago वाला है plugin, और यह 4 months वाला है, फिर भी इसको activations और installation इसके जाद है, तो मैं आपको यह recommend करूँगा, तो मैं इसको अभी activate कर रहा हूँ, तो activate दोस्तो हमारा हो चुका है plugin, ठीक है, आप यहाँ पे देखोंगे plugins में आके, तो यहाँ पे देखो, cc avenue payment gateway for WooCommerce, यहाँ पे deactivate का option है, तो मैं अभी सबसे पहले क्या करूँगा, अभी मेरे WooCommerce में चल जाओंगा, इसके बाद मुझे जाना है WooCommerce में, WooCommerce की जो settings है, settings में जाके मुझे plugin वहाँ पे जाके activate करना है, और वहाँ पे credential डालना है, जब तक यह WooCommerce में जाके load हो रहा है, तब तक मैं क्या करता हूँ, मेरे cc avenue के merchant account में login कर लेता हूँ, तो जासे मैंने मेरा user id copy कर लिया, तो मुझे क्या करना है, mail से copy किया हूँ, जो भी मेरा user name में, वो यहाँ पे मुझे डालना है, ठीक है, user name में, और उसके बाद में, यहाँ पे मैं password डालूँगा, जो मैंने कुछ से create किया था हूँ, तो वो password मैंने डाला, यहाँ पे मैंने login कि जिस लॉग इन होने के बाद आपको यहाँ पे पूरा यह बता देखा कि successful transaction, PC, tablet, mobile, यह आपको पूरा analytics देता है, यहाँ जैसे कि Google का analytics देता है, ठीक है, तो यहाँ पे नीचे इसके सब मतलब यह pie charts वगरा है, कुछ donut charts वगरा इन्होंने यहाँ पे दिये है, ठीक है, तो य फिस settings में जाके आपको gateway settings में जाना है, gateway settings में जाने के बाद, यह main settings है, दोस्तों आपको इस पे ध्यान रखना है कि web store name आपको डालना है, मैंने डाला है, PSJ web टे, ठीक है, Google analytics code आप मत डालिए, यहाँ पे आपका logo upload कीजिए, ताकि आपको payment के समय में आपके, जो भी user है website के, उनको पता चले कि हम किसको payment कर रहे है, किसकी website पे payment कर रहे है, तो उसका website का आपका logo आ जाएगा, ठीक है, तो यह 20 के भी तक इसका limit है, इसके उपर मत upload कीजिएगा logo file, फिर यहाँ पे pre-populated data आपको yes कर देना है, ठीक है, default currency में ने INR set किया था, पहले के एक tab में, और default language में यहाँ पे जो भी है, वो language selection on the transaction पे, जी yes करना है, shipping address, yes वगरा, यह सब yes, yes, yes करना है, फिर promotion सुनो करना है, ठीक है, फिर यह alerts वगर आप रहोगे, WhatsApp alerts, SMS alerts तो आपको extra charges लगेंगे, तो मैं आपको बोलूँगा कि आप उसको कुछ on मत किजिएगा, ठीक है, और नीचे यह जो ह आपको जाना है, API Keys में, तो API Keys में आप जैसे जाते हो दोस्तों, तो आपको यह main तीन चीज़े आपको अभी plugin में डालनी है, merchant ID, access code और working key, तो मैं अभी जा रहा हो, यहाँ यहाँ पे WordPress की website में, और यह मेरा plugin पूरी तरह से install हो चुका है, ठीक है, तो मैं अभी जा रहा हो, payments में, आपस एक बार बता रहा हूँ, WooCommerce में जाना है, settings में जाना है, और payments में जाना है, यहाँ पे आप देखूगे दूस्तों, तो कई सारे मैंने payment gateway डालके रखे है पहले से, और इसमें आप देखूगे तो cash on delivery जो है, वो मैंने on रखा है, और CC Avenue यहाँ पे अभी activate हो चुक अप्शन है, ठीक है, यह merchant ID वेगरा मैंने पहले डालके रखा था, यहाँ पे जो भी आपका merchant ID है, दोस्तों, वो सबसे पहले हम लोग merchant ID copy करेगे, CC Avenue के account से, तो यह मैं यहाँ पे जा रहा हूँ, CC Avenue के account में, यहाँ पे देखिए, पहला ही option है, merchant ID, तो यह मैंने copy किया, merchant ID, और यह मैं मेरी WooCommerce की settings में गया, यहाँ पे merchant ID पेस्ट किया, तो यहाँ पे जो extra space है, वो आपको remove कर देना है, उसके बाद आपको working key डालनी है, यहाँ पे, working key जो है, वो भी आपको settings में से उटानी है, आप यहाँ पे जाओगे, आपके account में, CC Avenue के, और नीचे working की third option है, तो second option है working key, यहाँ पे मैं paste कर रहा हूँ, तो यहाँ पे भी आपको थोड़ा सा check करना है, space वगरा चुटा है क्या, नहीं चुटा है, पाद में आपको access code डालना है, जो कि आपकी CC Avenue के settings वाले option में, API settings है, API keys जो है, उसका जो second option है access code, तो access code भी मैं यहाँ पे copy कर रहा हूँ, औ और यहाँ पे मैं मेरा access code डाल दे रहा हूँ, access code में जैसे ही मैं डालता हूँ, यहाँ पे भी मैं check करूँगा कि कुछ space आ रहा है क्या, नहीं, यहाँ पे space नहीं आ रहा है, तो यह 3 चीज़े मैं ने डाल दी, merchant ID, working key, access code, उसके बाद में यहाँ पे default city वगरा मुझे कुछ default country यहाँ पे कुछ अलग select हो, तो मैं इंडिया से हूँ, तो मैं इंडिया select करके रखा हूँ पहले से, यहाँ पे मैं बाद में आऊँगा और save करूँगा दोस्तो, save करने के बाद यह पूरा अभी activate properly हो चुका है, अभी हम लोग चलेंगे product purchase करने के लिए, और फिर देखें यहाँ पे सिफ cash on delivery का option था, अभी हम यहाँ पे cash on delivery का option है, तो मैं अभी क्या करूँगा, मैं अभी इसको refresh मारने वाला हूँ, जैसी page refresh हो जाएगा दोस्तो, अभी मैं दीरे से नीचे scroll करूँगा, तो आपको यहाँ पे दिख रहा है, देखो, और एक cash on delivery की नीचे option आचु तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मेरा card जो है, उसको मैं update करूँगा, एक ही quantity कर रहा हूँ, ताकि अगर मैं checkout कर रहा हूँ, तो मेरे ज़्यादा पैसे ना जाए, तो ठीक है, मैं update card कर रहा हूँ, update card करने वाद मेरे को यहाँ पे आना है, नीचे, proceed to checkout, proceed to checkout में मेरा अभी 100 रुपीज करेगो, यह transaction है, 59 रुपीज shipping है, 5 रुपीज GST वगरा बढ़के 164 रुपीज हो रहा है, तो यहाँ पे मैं CC Avenue में जा रहा हूँ, place order कर रहा हूँ, तो यहाँ पे payment gateway properly काम करना शुरू हो गया है, और इसने अपना खुद का page open किया है, और मैंने आपको पहले भी इसे ही, एक रॉफ, तो वो आ चुका यहाँ पे, और यहाँ पे अगर आपका कोई coupon code है आपके बास, तो आपको coupon code देगा हो, तो यह coupon code आप यहाँ पर apply कर सकते हैं, फिर यह order amount जो है, वो discount apply होके काम हो सकते हैं, तो बाद में यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि my billing and shipping address, य आपको यहाँ पे select करना रहता है, तो यह आपका वैसे का वैसा ही रहेगा, ठीक है, फिर यहाँ पे option है, credit card से भी आप pay कर सकते हो, यहाँ पे आपका credit card details आपको डालना है, जो भी आपका credit card number से हो, ठीक है, अगर आपको debit card से pay करना है, तो debit card भी आप कोई भी bank का select कर सकते हो आप यहाँ पर आपके debit card details दार के pay कर सकते हो, बाद में आपको net banking करना है, तो SBI, Cotac, Axis Bank इतने सारे options है यहाँ पर, देखिए कुछ कमी नहीं चुड़ी है, यहाँ पर CCA venue ने, तो यहाँ पर save your bank for next time, वो भी option available है, ठीक है, और 164 रूपीज यहाँ पर आपको price भी बता रहा make payment कर हुए, तो Paytm का यहाँ पर सब details होगर आ जाएगा, तो यहाँ पर आपको wallets में जाना है, तो आप Ula Money wallet से भी pay कर सकते हो, Jio Money से भी कर सकते हो, और free charge से भी कर सकते हो, तो select wallet ने सारे wallets है, आप देख रहा हो, Vodafone, M-Paisa, Yes Bank वगरा, कई सारे wallets इन्हों ने दी है, आपको enter your UPI ID डालके भी payment करना है, यह आपको Google Pay से करना है, तो आप Google Pay को यहाँ पर select करो, आपका जो भी UPI ID वो डालो और proceed for payment करो, अगर आपको pay by QR code करना है, तो आप इसको सिधा select करोगे, और यह 164 रुपीज आपको बताएगा, और अगर आप make a payment पर click करते हो, तो आपको यह सिधा refresh होके यहाँ पर QR code दिखाए देगा, और जैसी QR code को आप scan करोगे दोस्तों, तो QR code से सिधा payment मेरे को आ जाएगा, तो आप यह scan मत करना, वरना payment मुझे आ जाएगा, और मैं आपको वापस नहीं दूँगा, मैं पहले ही बता रहाओ, क्योंकि आप मेरा tutorial free में देख कर रहाओ, और Indian bank select करके मेरा जो है, वो सब में card payment डाल रहाओ, तो मैंने आपको पहले भी बताया था, दोस्तों कि आपकी जो transaction fee है, वो rupee card में total zero लगती है, और UPI payment में भी zero लगती है, तो मैं rupee card से यहाँ पर transaction करने जा रहाओ, तो जो की है मेरा 164 rupees, उसका सिध मुझे जो ह पेज आ चुका है, और Indian bank का ये bank के page पे इन्होंने pop-up दे दिया है, और यहाँ पर अगर मेरा OTP डाल देता हो, तो यह पूरा मेरा successful checkout हो जाता है, और transaction successful हो जाता है, CCMNU का जो transaction dashboard है, यहाँ पर successful transaction में वो transaction आ जाएगा, अगर मैं OTP डाल के successfully proceed करता हो, तो लेकिन मैं वैसा न दिया है, तो I hope दस्तों आपको ये CCMNU payment gateway integration वाला वीडियो अच्छा लगा रहेगा, आपको इसमें कुछ questions रहेंगे, queries रहेंगे, तो आप मुझे नीचे comment box में पूश सकते हो, साथी साथ PSJ InfoLogs का official website भी है, तो website पे भी आप जाके कई सारी bike related, technology related, ऐसी informative videos आप देख सकते और product review के भी वीडियो आपको मिल जाएंगे, तो I hope आपको ये tutorial अगर अच्छा लगा रहेगा, तो आप channel के साथ जुडे रहेए, तो मिलते ही next studio में तब तक के लिए thank you, bye bye, जै हीन, जै भारत